नमस्कार दस्तों मैं आज आप लोग के बीच पचास मार्स के इंगलिस लेकर करके यहां हूं इससे पहले जो है मैं पोई रोज सक्षन खत्म कर दिया हूं पर रोज सक्षर के जितने भी अब्जेक्टिव बन देखते हैं मैं सबस्वारे बहुत सारी अब्जेक्टिव को खत करती हैं तो आज में आप लोग पचास मार्स का इंगलिस की में बटीकशन बताने के लिए जा रहां हो दाज़ए भॉद्टिस लिंख और उसको लिखा है विल्यम वर्ट्स वर्ट्स बेर्स भास जोकी आर्ट में में पुछा गया है ऐब हाँ सब्सक्राइब ओडिक है तो अग्ली वीडियो 1D like a lonely cloth, जो कभी जो अकेला समझ रहा था किस काहनी पूइटर्या समयगा कभी अपने आपको अकेला समझ रहा है और वो क्यों है वो, दसमालई पूइट तो इसमें पोई दिकत नहीं है वह उसको भी कानी कार रहा हैं हुए जी अगले नमर्क अब्जक्टीव पर वयर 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 व्यर व क्यां वहयर का मतलब वह यहां वहां जो आउड जो है ना इसका मतलब है न अलग इसका मतलब है जएसे एक कतार में लगा हुआ इधर उधर जो है ज़िताय नो जो है आपके बीटीज अपलेट अप्र शाय लेख तो एक देल के किनारी जो है ज़िए पूरा खेद लगा हुआ है पूरा फिलर तो उसी में क्या कर रहा है तो आपने आप में घेक कर रहा है मतलब हो जूम रहा है बाज्धा साइड़ जूम रहा है पस एक बिरिज थे भाब कारा फिल्ट्रेग्ष कर रहा तो यहां से वह फल्सपीर्ख है दॉं। लेटिरिंग अगा नसे करा यहां जोब देखा उसको थो थो तो क्या करता हूं पूरा फ्याटिंग अडांसिंग करता तो कौन चीच सुटेभा अम मिद्लेदों न्याव हो क्या तरह दूर साथ अपने आप में जूम रहा था तो वे वे बिन्दा लेक यां इन दल्य का मतलब वह विव इन दल्य का मतलब हुआ जैसे वेव मतलब तरंग होता है दल्य एक मतलब जील तो विएर की तरह ज्ञास जील के किनाने से वह जूमरा थीजिए पुट्री एसमें इसका में इंगिल्स का लगई इसलिए आप लोग को उत्परतांग लग रहा तो नूम है इसा सब क्होंचा सब दाल सब कर दाफ येट है एक कानी का नाम नाम में उच्वे ने फैलाक अपन दफन कानी का लिए गया मिनिया लेगे प्राकिर्टिक जो इसको बनाया है तो कैसा बनाया रहे दाफॉल्टिस के दरब ठीक है इस थीम को का रहा है यह जो आया सीम क्वेशन पुछा हुआ है ठीक है दुए दर अठार में कि यह जबता ते पॉर्टिस में दरब देथे दर भाब के जीम यह जासे पाइण को कांषी देखा थे लेग के नित में अ के पीछाई है यह जो आया ध्यूटिस के इस वीडियो अ पुल्टिस को बनाच गासे कि पाद आप ट्रूंड रहे चात रही है ते कि एक रखुदूगा आपकी जागे कि लिवजी लगर क्यांगा तिक एक बाब ये रिसको जरू की जिलामा